नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका SSC learning point by Singh sir. आज हम करेंगे 4 जुलाई की Shift-3 का पेपर। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं बिना देरी किए हुए, और कमेंट बॉक्स में सजेशन वगैरह लिख दिया करो और कैसा क्या solution लग रहा है वो भी ज़रूर से मेंशन किया करो, जिससे मुझे आइडिया लगता रहे हाँ सब कुछ बढ़िया चल रहा है। चलो फिर स्टार्ट करते हैं। पहला सवाल था, करा एम और एन केंद्र वाले दो वृत्तों की त्रिज्याएं क्रमशः 5 सेंटीमीटर 8 सेंटीमीटर हैं। वृत्त बिंदु टी पर एक दूसरे को बाह्य रूप से स्पर्श करते हैं। एक रेखा पी आर इस प्रकार खींची जाती है कि बिंदु एम, टी और एन पी आर पर स्थित हो और पी कॉमा एम के निकट हो। ठीक है, पी से केंद्र एम वाले वृत्त पर एक स्पर्श रेखा पी क्यू बराबर 12 सेंटीमीटर खींची जाती है जो क्यू पर स्पर्श करती है, और आर से केंद्र एन वाले वृत्त पर एक अन्य स्पर्श रेखा आर एस बराबर 15 सेंटीमीटर खींची जाती है जो एस पर स्पर्श करती है। पी आर की लंबाई कितनी है? सबसे पहले तो सर्किल बना लेते हैं भाई दो। ये स्पर्श कहाँ पर कर रहा था? टी पर स्पर्श कर रहे थे। इनके सेंटर थे, एक का एम था और एक का एन सेंटर था। फिर कह रहे थे एक रेखा पी आर खींची गई है, M T N P R पर स्थित है, यानी कि इस तरीके से खींच दी। फिर ये आर हो गई, ये पी हो गई, देखो सभी इसी बिंदु पर इसी लाइन पर हो गए। फिर कह रहा था कि पी से केंद्र एम वाले वृत्त पर एक स्पर्श रेखा, तो पी आर इस तरीके से रही होगी। भाई हर पॉसिबिलिटी की बात चल रही है, ऐसा नहीं कि मैंने डायरेक्ट पी आर ऐसे ही बना लिया हो वैसे कि क्या क्या पॉसिबिलिटी बन सकती है। हमारे समझ में आया कि पी आर अंदर ही रहा होगा। चलो आगे कर लेते भाई, क्योंकि हमने ये पढ़ा ही नहीं कि पी आर से पी से स्पर्श रेखा भी खींची जा रही है। तो ये कितना हो गया हमारे पास, पी से पी क्यू, ठीक है। और कह रहा था कि आर एस भी खींची गई, तो आर एस भाई साहब इधर मिला दो, ठीक है, ये आर एस हो गया और ये 15 हो गया, ये 12 हो गया, और ये यहाँ पर सेंटर था, इसको जब मिलाएंगे तो पहले एम वाले की 5 रेडियस थी, जब इसको मिलाएंगे तो इसकी रेडियस हमारे पास 8 थी। तो भैया स्पर्श रेखा और सेंटर से खींची गई लाइन के बीच क्या होता है, 90 डिग्री का एंगल। तो ये कितना हो जाएगा, ये बन गया 5 12 13, यहाँ से लेके यहाँ तक, और इधर लिखेंगे तो 8 15 और 17 हो गया, यहाँ से लेके यहाँ तक। अब इधर बचा था ये 5 हो गया, और इधर यहाँ पर बचा हुआ है ये हो गया हमारे पास कितना था भाई, 8, ठीक है। तो 13 और 5 18, 18 में 8 जोड़ देंगे 26, 26 में 7 जोड़ा 43, 43 और 10 33, 10 43 होगा, ठीक है। तो आंसर आ गया। अगला सवाल करें, चलो फिर। एक खुदरा विक्रेता 5000 में सामान का एक बैच खरीदता है, विनिर्माण दोष के कारण 5% सामान क्षतिग्रस्त हो जाता है। यदि खुदरा विक्रेता शेष सामान पर 20% का लाभ अर्जित करना चाहता है तो क्षतिग्रस्त सामान को किस मूल्य पर बेचना चाहिए? देखो हमने मान लिया कि टोटल बैच में 100 का कुछ था सामान, 5% उसमें तो डैमेज हो गया, बचा कितना 95। यानी कि अगर देखें तो पूरे 100 का प्राइस कितना था, 5000 था।
और बचे हुए पचानवे बचे, यानी कि वो कर रहा था शेष सामान पर, शेष बचा कितना है पचानवे, यानी कि ये टोटल प्राइस हो गया पचानवे का। इस पर वो बीस परसेंट प्रॉफिट चाहता था, बस इसी का आंसर निकालना था। तो कह रहा था ये जो प्रॉफिट चाहता है तो शेष सामान को किस मूल्य पर बेचना पड़ेगा, बस ये टोटल प्राइस हमें निकालना था। तो सबसे पहले तो ये जीरो से जीरो हो गया, पचास दूनी सौ हो गया, दो छक्के बारह हो गया, यानी कि छः पंजे तीस हो गया, छः नौ में चौवन, तीन सत्तावन, आंसर। अगला सवाल, एक वस्तु का अंकित मूल्य उसके क्रय मूल्य से इतना अधिक है, यदि किसी योजना में वस्तु पर 40% की छूट दी जाती है तो हानि परसेंटेज बतानी। पिछले ही शिफ्ट में आपको बताया था कि भैया कोई चीज़ 25% बढ़ानी हो और उसमें बढ़ाने के बाद उस पर कुछ काम करना हो तो 80 से 100 कर लेना। बस ये हो गया हमारे पास सीपी, ये हो गया हमारे पास मार्क प्राइस। इस पर 40% की छूट देंगे तो 60 हो गया। हानि परसेंटेज में बताना 80 पर किस कितने का हानि होगी, 20 की बटे में 80 गुणे में 100, आंसर 25% आ गया। ठीक है, इसके अलावा भाई सबसे आसान तरीका क्या होगा, ये सवाल उसी टाइप का है कि 100 से कोई चीज़ बढ़ी है और कम हुई है तो हमें कितने परसेंट की हानि होगी और लॉस होगा। कैसे करते थे, 25 की वृद्धि 40 की छूट, माइनस में हो गया पच्चीस गुणे में 40 बटे में 100, खत्म हो गया सवाल। ठीक है, ये चीज़ हमने आपको देखो ये चीज़ इसलिए बताई क्योंकि आप इसमें 25% का काम हो रहा था। ये चीज़ तो हम हमेशा ही बताते हैं आपको, अगर शिफ्ट देखी होंगी आपने तो। माइनस का 10 यानी कि माइनस का 25% का लॉस। अगला सवाल कह रहा था दिए गए वर्षों में कितने वर्ष कंपनी एन के निर्यात की तुलना में आयात अधिक था। तो कुछ तो दिया होगा भाई, क्या कह रहा था, रेशियो इंपोर्ट टू एक्सपोर्ट, यानी कि इंपोर्ट और एक्सपोर्ट का हमें रेशियो दिया गया था। तो काम करना था हमें एन पर, तो देखो यहाँ पर तो कोई फर्क ही नहीं है, दोनों बराबर हो गए। अगर यहाँ पर देखेंगे तो ये पॉइंट में जा रहा, पॉइंट वन, वन पॉइंट टू तक पहुंचा है। तो अगर मिड भी इसको मान लेते तो ये वन पॉइंट वन हो जाएगा, यानी कि ग्यारह बटे में दस आ जाएगा। इसको भी यही मिडिल में रख लेते हैं तो दो और चार है, यानी कि वन पॉइंट थ्री, यानी कि तेरह बटे में दस हो गया। तो यहाँ पर भी वही रहा, यहाँ पर ग्यारह बटे में दस हो गया। अगर इसको लिखेंगे तो ये हो जाएगा पंद्रह बटे में दस। ठीक है, इसको लिखेंगे तो कोई फर्क ही नहीं पड़ना है। तो भैया देखो नीचे क्या था, एक्सपोर्ट था, नीचे था और ऊपर था इंपोर्ट, और पूछ रहा था कि were the imports more than the export, यानी कि नीचे वाले से ऊपर वाले की वैल्यू बड़ी होगी। देखो एक में बड़ी है, दो में बड़ी है, तीन में बड़ी है, चार में बड़ी है, आंसर लगा दो। ठीक है, यही देखना था बस। अगला सवाल, यदि किसी संख्या और उसके व्युत्क्रम का औसत दो है तो उस संख्या के घन और घन के व्युत्क्रम का औसत क्या होगा। देखो कह रहा था किसी संख्या के और उसके व्युत्क्रम का औसत बटे में दो बराबर में दे दिया था दो, यानी कि हम लिख सकते हैं x plus one upon x बराबर में चार।
और बोला था उस संख्या के घन और घन के व्युत्क्रम का योग क्या, मतलब एवरेज क्या होगा। खत्म हो गया भाई, चार से इस पर नहीं जा पाओगे क्या, चार चौकू सोलह चौकू चौंसठ, माइनस का हो जाएगा चार गुणे में तीन हो जाएगा, चार तीन बारह, चार से दो गया दो, बावन हो गया बटे में दो, यानी कि आंसर क्या आ गया छब्बीस। ये तो अलजेब्रा वाला बना दिया किसमें, अरिथमेटिक में, देख रहे हो। <laughs> यहाँ पर डायरेक्ट थीटा बराबर पैंतालीस रख दोगे, आंसर वन वन और इधर दो, यानी कि चार आ जाएगा। ये तो आसान था, टाइम वेस्ट ही नहीं करना फिर तो। कितने कितने विद्यार्थी ने कंप्यूटर साइंस में कम से कम तीस का रहा स्कोर हासिल किया है? कंप्यूटर साइंस ये रहा। अब यहाँ पर देखो, अगर आप ऊपर पढ़ना चाहते पढ़ लो, आपको पता होना चाहिए ये परसेंटेज में ही दिए हैं नीचे, क्योंकि आप 40 में से 80 नंबर नहीं ला सकते, तो यहाँ पर लिखा हुआ होगा कहीं ना कहीं, ये लिखा हुआ, ठीक है, बाकी आप समझदार हैं। अब देखो यहाँ पर करेंगे तो 80 परसेंट निकालेंगे 40 का तो 32 हो गया। अब एक चीज़ तो समझ लो, यहाँ पर अगर इसका करोगे तो ये 28 कम हो रहा, तो ये भी नहीं होगा, 70 से कम वाले तो एक भी नहीं आंसर हो सकते। और एक चीज़ बताओ, 80 का जब 32 आ गया तो ये भी होगा, ये भी होगा, तो कितने निकले, एक ये हो गया, दो हो गया, और ये एक हमारे पास तीन हो गया, खत्म हो गया। अगला सवाल, यदि कार इतने की चाल से चलती है तो इतने मिनट की एक निश्चित दूरी तय करती है, यात्रा के समय को इक्यावन मिनट तक कर कम करने के लिए कार किस चाल से चलना शुरू करेगी। देखो भाई सिंपल सी बात है, डिस्टेंस हो गई कांस्टेंट, तो टाइम में रेशियो देखेंगे पचासी और इक्यावन का है, सत्रह तीन इक्यावन, सत्रह पना पचासी, तो स्पीड में रेशियो तीन और पाँच का हो जाएगा, तीन बराबर में छत्तीस हो गया तो पाँच बराबर में साठ हो जाएगा, खत्म। अगला सवाल करा था वर्ष 2020 में आईटीसी द्वारा अर्जित औसत लाभ बताइए। आईटीसी ये रहा, यानी कि सेकंड नंबर वाली, तो 1100, 1400, जोड़ तो हम डायरेक्ट भी लेते लेकिन लिख के दिखा रहे हैं कि आप लोग भी कैलकुलेशन कर ले, ठीक है। पाँच चार नौ तीन बारह एक तेरह हो गया, हासिल लगा एक हो गया, चार एक पाँच, और क्या निकालना था मैं, औसत चार था तो चार एकम चार हो गया, एक बचा चार तीन बारह, चार दूनी आठ, चार पंजे बीस, आंसर। अगला सवाल, जीरो पर आपको वैल्यू देनी नहीं क्योंकि ऑप्शन नहीं चाहता है। कह रहा था व्यास वाले यानी कि आर बराबर में चौदह हो गया। कह रहा था अर्धगोले का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है, थ्री पाई आर स्क्वायर होता है, क्योंकि देखो अर्धगोला ऐसा बनता है उसमें एक नीचे सर्किल और बढ़ जाता है, इसलिए थ्री पाई आर स्क्वायर यानी कि टू पाई आर स्क्वायर इसका हो जाता है अर्धगोले का, उसके बाद और जुड़ गया एक नीचे सर्किल, इसलिए तो देखो जब रेडियस चौदह होती है तो पाई आर स्क्वायर का मान क्या होता है, छः सौ सोलह, ये तो पता है ना। सात हो गया तो ये हो जाता है चवालीस, एक सौ चौवन, जब चौदह हो गया तो ये अठासी हो जाता है, ये छः सौ सोलह, ये याद होना चाहिए। ये रेडियस है, ये टू पाई आर का मान है, ये पाई आर स्क्वायर का मान। तीन छक अठारह हो गया, तीन एकम तीन एक नौ हो गया, सॉरी तीन एकम तीन एक चार हो गया, तीन छक अठारह हो गया। अगला सवाल सिंप्लीफिकेशन है भाई, दो दूनी चार और ये पाँच बटे में दो हो गया, इधर करेंगे तो सात दूनी चौदह, चौदह में से पाँच गया तो नौ बटे में दो हो गया, ये छत्तीस हो गया, छत्तीस दूनी बहत्तर, बहत्तर से नौ घटा देंगे, बारह से नौ गया तीन, तिरसठ बटे में दो हो गया, सोलह दूनी बत्तीस और एक तैंतीस बटे में दो हो जाएगा, यानी कि तैंतीस बटे में दो, और गुणे में करेंगे तो दो बटे में तिरसठ हो जाएगा, ये कैंसिल आउट हो गया, यहाँ पर तैंतीस करो तो ये ग्यारह हो गया, ये करेंगे तीन दूनी छः, तीन एकम तीन हो गया, फिर सात तीन इक्कीस, इक्कीस और चार पच्चीस, पच्चीस बटे में सात माइनस में हो गया ग्यारह बटे में इक्कीस हो गया, यानी कि इसको भी बना लेंगे, इसमें भी तीन का गुणा पच्चीस तिया पचहत्तर हो गया, पचहत्तर से दस गया, पैंसठ से एक कम किया तो चौंसठ बटे में इक्कीस आंसर आ जाएगा। अगला सवाल, अब इसमें मैं क्या ही समझाऊं, एक सांस में हो जाता है। कह रहा था इससे भाग देते हैं तो प्राप्त शेषफल क्या होगा। देखो कुछ नहीं करना, x बराबर में तीन बटे दो रख लो, बस आंसर आ जाएगा। दो गुणे में तीन त्रिका नौ तीन सत्ताईस बटे में दो दूनी चार दूनी आठ, माइनस में तीन गुणे में तीन त्रिका नौ बटे में चार, प्लस में ती छः गुणे में तीन बटे में दो, माइनस का चार हो गया, तो इधर दो तिया छः हो गया, तीन त्रिका नौ, नौ से चार गया पाँच, तो इधर बच गया, ठीक है। यहाँ पर दो चौकू आठ हो गया, नौ तिया सत्ताईस, ये देखो सत्ताईस और सत्ताईस खत्म हो गया। अगला सवाल करते हैं भाई, कितना सुकून मिलता है ना, कैलकुलेशन नहीं करनी पड़ी भाई, जीरो कट गया पूरा। <laughs> चलो बेलन का व्यास इतना, यानी कि रेडियस हमारे पास सात हो गई, ऊंचाई हमको दे दी थी नौ, संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल ग्यारह की डिविजिबिलिटी, ये हटा दो, सात चार ग्यारह हटा दो, आठ सात पंद्रह हटा दो, सात चार ग्यारह आंसर। संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल बेलन का क्या होता है, टू पाई आर एच और प्लस का पाई आर स्क्वायर, वो भी दो बनते हैं क्योंकि देखो इस तरीके से लिखेंगे, ठीक है। ये दो सर्किल बन गए और ये कर्व सरफेस एरिया, इसलिए ऐसा लिखा, कैलकुलेशन आसान हो जाएगी क्योंकि रेडियस हमारी फेवरेट दी गई थी। तो टू पाई आर का मान चवालीस हो जाएगा, गुणे में नौ हो गया, प्लस में पाई आर स्क्वायर का मान एक सौ चौवन गुणे में दो हो गया। इधर नौ चौक छत्तीस करेंगे, इधर दो चौकू आठ करेंगे, आठ छः चौदह, यूनिट डिजिट चार चाहिए दो ऑप्शन में, तो आगे मेहनत करनी पड़ेगी। तो नौ चौक छत्तीस, नौ चौक छत्तीस और तीन उनतालीस हो गया, और दो चौकू आठ हो गया, पंद्रह दूनी तीस हो गया, जोड़ देंगे तो आठ आठ छः चौदह, हासिल लगा एक हो गया, जीरो हासिल लगा एक हो गया, आंसर। अगला सवाल, हो सकता है स्पीड लग रही हो लेकिन कैलकुलेशन करनी पड़ेगी फास्ट, क्या फ़ायदा है भाई पचास मिनट का पूरा वीडियो बनाने का। बाकी जिसका अगर बेसिक क्लियर है नो डाउट वो समझ रहा होगा, उन्हें ऐसे सोल्यूशन की ज़रूरत भी है क्योंकि उन्हें पता है वहाँ टाइम देने से कुछ नहीं मिलना, सीखना आना नहीं होता और टाइम देना होता दो आना, ठीक है। दस साल बाद पिता की उम्र बेटे की उम्र की दो गुनी हो जाएगी। दस साल बाद, दस साल पहले पिता की उम्र बेटे की उम्र से छह गुना थी, अब से कितने वर्ष बाद उनकी आयु का अनुपात तीन अनुपात दो होगा। देखो दस साल बाद बात कर रहा है, यानी कि यहाँ पर ये कहीं प्रेजेंट रहा, इससे दस साल बाद जाएंगे तो दो गुनी हो गई, ठीक है। इससे अगर दस साल पहले चले जाएंगे तो कितनी हो गई थी भाई, छह गुनी हो गई थी। अब वो ये कह रहा था कितने वर्ष के बाद तीन अनुपात दो हो जाएगी, ठीक है। सबसे पहले तो एक चीज देखो, यहाँ पर जो भी डिफरेंस होगा वो बराबर होना चाहिए, इनमें जो भी डिफरेंस होगा वो बराबर होना चाहिए। इनमें डिफरेंस देखो तीन और दो का एक डिफरेंस है, दो और एक का डिफरेंस एक आ रहा है, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन ऊपर देखोगे छः और दो का डिफरेंस चार है, एक और एक का डिफरेंस जीरो है, बराबर करना पड़ेगा। तो दो एक का डिफरेंस एक हो गया, छः एक का डिफरेंस पाँच हो गया, तो इसको भी पाँच बनाएंगे, पाँच का गुणा, तो नया जो रेशियो बनेगा सभी में पाँच का गुणा होगा, क्योंकि इसको भी तो सेम बनाना है।
तो पाँच दूनी दस, पाँच तिया पंद्रह करेंगे, देखो करके दिखाते हैं पहले। तो छः रेशियो में एक जो, ये तो पूरा पहले रहा, पाँच दूनी दस, पाँच एकम पाँच, पाँच तिया पंद्रह, पाँच दूनी दस हो गया। देखो दस से पाँच गया तो पाँच, पंद्रह से दस गया तब भी पाँच। अब ये हमारा प्रेजेंट वाला है, इनमें डिफरेंस चार है, यहाँ पर दस वर्ष पहले दस वर्ष बाद, टोटल डिफरेंस बीस, यानी कि चार बराबर बीस हो गया। यहाँ से ये चीज़ अगर डिफरेंस निकालेंगे तो ये पाँच बराबर निकालना पड़ेगा तो पच्चीस हो जाएगा। अब हमें चाहिए था टोटल प्रेजेंट से लेकर कितने वर्षों बाद हो जाएगी। भैया बिल्कुल आसान है, यहाँ से लेके यहाँ तक पकड़ो ना, ये डिफरेंस आपको पता लग गया पच्चीस है, ये डिफरेंस आपको ऑलरेडी दस पता था, तो टोटल पैंतीस नहीं हो गया यहाँ से लेकर यहाँ तक, सवाल खत्म हो गया। ठीक है, अगला सवाल, इसमें देखो भाई दशमलव में व्यक्त करना है तो बीस बटे में करेंगे सौ, यानी कि जीरो से जीरो पॉइंट टू आ जाएगा पहली कंडीशन में, दो ऑप्शन तो चले गए। अब इन दोनों में देखो एक और चेक कर लो, हमारा आंसर आ जाएगा। तो पाँच परसेंट का मतलब हो गया सौ, और पॉइंट लगा तो एक जीरो और आ जाएगा, यानी कि पॉइंट जीरो जीरो फाइव, ये हमारा कहीं लिखा है, आसान था ये तो। अगला सवाल, दालों के मूल्य में 45 परसेंट की बढ़ोतरी हुई है, दालों के बढ़े हुए मूल्य में कितने परसेंट की कमी की जानी चाहिए ताकि दालों का मूल्य अपरिवर्तित रहे? बाकी सिंपल है भाई, कितने की कमी करनी पड़ेगी, पैंतालीस बटे में एक सौ पैंतालीस गुणे में सौ हो गया, तो पाँच ने पैंतालीस, पाँच दूनी दस, पाँच ने पैंतालीस हो गया, नौ सौ बटे में उनतीस हो गया, यानी कि उनतीस या सतासी हो गया। ऑप्शन देखो दो जा चुके हैं, ठीक है, सतासी किया तीन बचा तो एक बार और चला जाएगा, आंसर लगा दो। अगला सवाल, दिए गए वर्षों में निम्नलिखित में से किस वर्ष में कंपनी एक्स और जेड के उत्पादन के बीच अंतर अधिकतम था? देखो सिंपल है बिल्कुल, थोड़ा बहुत तो दिमाग लगाओ, इनके गैप देखो, इनका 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 देखो, किसमें ज़्यादा आ रहा, खत्म हो गया। इतना तो ऑब्जर्वेशन कर ही सकते हो, नहीं तो फिर घटाते रहो, फिर क्या ही बचा है। तृतीय समानुपाती बहुत आसान है, डायरेक्ट अड़तालीस गुणे में अड़तालीस बटे में छत्तीस, और कैलकुलेशन जितनी कर सकते हो उतनी पहले ही कर लिया करो। जैसे अगर लिखते ना तो बारह चौक अड़तालीस, बारह तिया छत्तीस, यानी कि चार बटे में तीन, एक अड़तालीस बचा था, इस तरीके से लिख लेते। तो ये चीज़ होती है आपकी जल्दी करने की, आपको पता होना चाहिए कि ए बी का तृतीय अनुपात लिखना तो बी स्क्वायर अपॉन में ए होता है। अगला सवाल, एक अर्धवृत्त का परिमाप इतना, इसका व्यास बताइए। देखो अर्धवृत्त का परिमाप क्या होता है, ये यहाँ से लेके ये हो गया और ये रेडियस और जुड़ जाती है, यानी कि ये पाई आर हो गया, तो पाई आर प्लस का हो गया टू are, ये बनता है। अब इसमें मान रख दो, देखो आर कॉमन ले लिया, थ्री पॉइंट वन फोर प्लस का टू हो गया और इधर बराबर में हो गया छप्पन दशमलव पाँच चार, यानी कि आर बराबर आर इंटू में पाँच दशमलव एक चार हो गया, बराबर में छप्पन दशमलव दो चार पाँच चार हो गया। अब देखो ऑप्शन का सारा लेना, अगर ब्यास दिया होगा तो रेडियस होगी हमारे पास पाँच, यहाँ पर ग्यारह होगी, यहाँ पर दस होगी, यहाँ तो ये तो छोड़ ही दो, पॉइंट में आ रहा उतना इतना रिस्क नहीं लेना। अब यहाँ पर देखो चांस किसके ज़्यादा हो सकते हैं, ये देख लो भाई, ग्यारह रख रख सकते हैं, तो इसमें ग्यारह का गुणा करोगे पॉइंट से तो पॉइंट जा ही चुका, ग्यारह चौक चवालीस, ग्यारह कम ग्यारह और पाँच चार कितना हो गया पंद्रह, ग्यारह पन्ना पचपन एक छप्पन देखो हो गया, यानी कि आर बराबर ग्यारह आ गया। अगर डायामीटर निकालोगे तो बाईस हो जाएगा, ठीक है। अब इसमें एक चीज बता रहे हैं, उसको याद कर लेना। बाईस बटे में सात आर हमने कॉमन ले लिया, प्लस का दो हो गया, सात दूनी चौदह हो गया, चौदह और बाईस छत्तीस बटे में सात आर, ये याद कर लेना परमाप। इस पे सवाल आ जाते हैं, फिर दिक्कत होती है। यहाँ पर तो पाई का मान दे दिया, कभी कभी बोल देगा पाई बराबर बाईस बटे सात रखो, तब ये तरकीब काम में आती है, ठीक है, इसको नोट कर लेना। अगला सवाल, अब देखो भाई समरूप त्रिभुज काफी सवाल पूछे गए इस पे, ये भी आसान है। जी एच I का परिमाप इतना दिया गया था, इसका मान हमें निकालना। तो देखो पहले तो जी एच I का परिमाप बहत्तर दिया गया था, डी ई एफ का परिमाप हमें नहीं पता है, पी मान लेते हैं, ठीक है। तो हमें जिसकी परिमाप पता उसकी भुजा ऊपर रखेंगे और ये चौंसठ कर देंगे, तो ये चौबीस तिया बहत्तर हो गया, यानी कि परिमाप बराबर तीन चौकू बारह हो गया, तीन छक अठारह और एक उन्नीस हो गया। ये परिमाप आया किसका, ये त्रिभुज डी ई एफ का परिमाप आया है, समझ गए। अब यहाँ पर देखो हमें त्रिभुज की जो हमें परिमाप मिला उसकी दो भुजाएं निकालनी है, एक भुजा पता थी तो एक सौ बानवे माइनस का चौंसठ कर दो ना, बारह से चार गया आठ, यूनिट डिजिट से काम हो गया, आठ से छः गया दो, आंसर। अगला सवाल, किसी काम को बारह दिनों में पूरा करने के लिए आठ श्रमिक लगाए जाते हैं। दो दिनों के बाद कुछ तत्कालिक कारण के कारण काम अगले दो दिनों में समाप्त होना है, इसे समय पर पूरा करने के लिए कितने और श्रमिक आवश्यकता है। देखो बारह दिनों का काम था, दो दिन काम कर चुके हैं, कितने लोग, आठ लोग, यानी कि दो दिन काम कर चुके हैं तो बचा कितना दिन है, दस दिन काम बचा है अभी। तो दस दिन का काम बचा था, लेकिन ये करना दो दिन में है, एक्स आदमी करेंगे, दो पंजे दस, आठ पन्ने चालीस, यानी कि चालीस आदमी काम करेंगे। तो पहले आठ थे और चालीस हो गए टोटल चाहिए, तो कितने और बुलाने पड़े भैया, बत्तीस। अगला सवाल कह रहा था गत वर्ष गीता का मासिक वेतन बारह हजार था और सीता का मासिक वेतन दस हजार था। इस वर्ष गीता का मासिक वेतन इतना है जबकि सीता का मासिक वेतन इतना है। इस वर्ष सीता के मासिक वेतन में पिछले वर्ष की मासिक वेतन की तुलना में प्रतिशत वृद्धि इतने परसेंट निरूपित किया गया और इस वर्ष गीता के मासिक वेतन में पिछले वर्ष की मासिक वेतन की तुलना में इतनी वृद्धि, तो इसका मान बताना था। देखो कुछ नहीं करना है आपको, सिंपल सा सवाल है बिल्कुल, और लाइन इतनी लंबी लिख दी कि देख के डर जाओ, ठीक है। तो यहाँ पर गीता का अगर देखें, गीता का बारह हजार था, ठीक है, और प्रेजेंट में हो गया इतना, और अगर उसका देखें कौन था अगला भाई, सीता, यानी कि दस हजार और ये हो गया हमारे पास इतना, यानी कि कैंसिल करेंगे यहाँ से तो डायरेक्ट दिख रहा है ये पच्चीस परसेंट बढ़ गया। ये किसका मान हो गया, वाई का। यहाँ से ये कैंसिल आउट हो गया, कितना बढ़ गया यहाँ पर भैया, चौबीस बढ़ जाएगा ना, हाँ चौबीस बढ़ गया। किस पर बढ़ गया, एक सौ बीस पर, गुणे में कर देंगे सौ, यानी कि कैंसिल आउट बारह दूनी चौबीस, यानी कि बीस परसेंट इधर बढ़ गया। अब यहाँ पर ये ये अच्छा सीता का एक्स दिया था भाई, कहूँ बड़ा छोटा कैसे हो रहा है, ये वाई हो गया। तो सिंपल सा इन दोनों का डिफरेंस पाँच बटे में बीस गुणे में सौ, बीस पंजे सौ, यानी कि क्या आ गया पच्चीस परसेंट आंसर। अगला सवाल, रहाना ने एक स्कूटी खरीदने का फैसला किया जिसका मूल्य चालीस हजार है। दुकानदार पच्चीस हजार के नकद भुगतान और चार महीने तक हर महीने चार हजार की किस्त के भुगतान की शर्त के अंतर्गत स्कूटी बेचने पर सहमत हुआ। किस्त योजना के अंतर्गत दुकानदार ने जिस ब्याज दर पर स्कूटी बेची वह ज्ञात कीजिए। देखो चालीस हजार की चीज़ थी, पंद्रह हजार पच्चीस पे कर दिया तो बचा कितना, पंद्रह हजार बचा, यानी कि यहाँ पर पंद्रह हजार बचा और चार अगर किस्त देता तो सोलह हजार उसे पे करने पड़ते, तो भैया कितना ब्याज मिलता, एक हजार रुपया ब्याज मिलता। अब यहाँ से एक चीज़ देखो, इसमें निकालने पड़ता है क्या, स्यूडो प्रिंसिपल, यानी कि अगर हम देखें तो पंद्रह हजार था, इसमें से उसने चार हजार पे कर दिया तो बचा कितना, ग्यारह हजार, ठीक है। फिर इसमें से चार हजार उसने पे कर दिया तो बचा कितना, सात हजार। फिर इसमें से चार हजार उसने पे कर दिया, बचा कितना, तीन हजार। चौथी बार में तो सब खत्म ही हो गया, चार बार में देखे तो उसे घटाना नहीं है, यानी कि जितनी बार चार महीने के लिए बोला तो तीन बार घटाना, अगर तीन का बोलता तो दो बार घटाना। तो यहाँ पर जीरो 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 सात तीन दस, दस पाँच पंद्रह एक सोलह हो गया, हाथ से लगा एक हो गया, यानी कि छत्तीस हो गया। तो छत्तीस हजार पर रेट टाइम तो हमने बना लिया, तो एक बटे में बारह कर लेंगे, क्योंकि यहाँ पर जो आया ना ये मंथली के बेस पे आया है। इंटू में करेंगे तो आर हो जाएगा, बटे में सौ हो गया, बराबर में हो गया हमारे पास एक हजार। तो इधर करेंगे तो ये बारह तिया छत्तीस हो गया, जीरो से ये जीरो चला गया, ये जीरो से ये चला गया, तो आर बराबर में तैंतीस से एक बटे में तीन परसेंट आंसर। तो ये लगभग में आंसर आएगा तैंतीस परसेंट। अगला सवाल, छब्बीस सेंटीमीटर व्यास वाले एक वृत्त में प्रत्येक दस सेंटीमीटर लंबाई की दो बराबर जीवाएं हैं जिनके बीच की दूरी एच सेंटीमीटर है, एच का मान क्या होगा। अब देखो दो दस सेंटीमीटर की बराबर जीवाएं हैं तो बराबर है तो केंद्र के अपोजिट साइड ही होंगी, एक साइड हो नहीं सकती वो, ये ध्यान रखना। ये दे दिया था तेरह और ये यहाँ से मिला देंगे तो ये पाँच हो गया, पाँच बारह कितना हो गया तेरह, तो इन दोनों की दूरी कितनी होगी चौबीस। ये तो आसान था। अब इसमें देखो कुछ था भाई सिरोपरी टाइप का, बेलनाकार पानी की टंकी की लीटर में धारिता ज्ञात कीजिए जिसकी त्रिज्या इतनी ऊंचाई इतनी है। देखो लीटर में पूछ दिया है, ऑप्शन चाहता है कुछ चेंज करना, कुछ भी नहीं चाहता है, ठीक है। तो बेलनाकार था, पाई आर स्क्वायर एच होता है, यानी कि बाईस बटे में सात, आर स्क्वायर का मतलब इक्कीस गुणे में इक्कीस और तिरसठ का मतलब हो गया सिक्स पॉइंट थ्री, यानी कि यहाँ से कर लेते तो सात तिया इक्कीस हो गया और गुणा कर लेते इक्कीस तिया तिरसठ हो गया, और इक्कीस तिया तिरसठ ऐसे ही कर लो ना, तिरसठ का स्क्वायर निकाल लेते हैं, पॉइंट लगा देंगे, बाईस का गुणा कर लेंगे, तीन तिरका नौ हो गया, छः तिया अठारह, छः तिया अठारह, अठारह दूनी छत्तीस और छह रंग छत्तीस और तीन उनतालीस हो गया, ठीक है। और यहाँ से करेंगे, अच्छा इसका निकालने का तरीका पता है ना तिरसठ का, देखो पचास से तिरसठ कितना ज़्यादा है, तेरह ज़्यादा है तो तेरह तेरिया में एक सौ उनहत्तर, कैरी एक रहने दो। पचास से ज़्यादा जितना है, पच्चीस से ज़्यादा हुआ तेरह, यानी कि पाँच तीन आठ दो एक तीन, और इसका एक जोड़ दिया तो कितना हो गया, उनतालीस हो गया। तो डायरेक्ट इस तरीके से कर सकते हो, ठीक है। जितना तिरसठ ज़्यादा है पचास से उतना पच्चीस में जोड़ दो, जो कैरी में आया उसको जोड़ दो। अब यहाँ पर देखो बाईस का गुणा करना है, तो बाईस ने में एक सौ अट्ठानवे हो गया, हासिल लगा उन्नीस हो गया। बाईस छक्का एक सौ बत्तीस हो गया, एक सौ बत्तीस में नौ जोड़ेंगे एक सौ इकतालीस और दस एक सौ इक्यावन, हासिल लगा पंद्रह हो गया। बाईस ने में एक सौ अट्ठानवे हो गया, यानी कि आठ पाँच तेरह तीन, हासिल लगा एक, दस ग्यारह, हासिल लगा एक दो, यानी कि इक्कीस कैरी हो गया। बाईस तीन छियासठ हो गया, छः एक सात छः दो आठ हो गया, यानी कि सतासी समथिंग हमारा आंसर आ जाएगा। आपको दिख गया होगा आंसर। कुछ भी आपको लीटर वगैरह कुछ भी हो चेंज करने की कोई ज़रूरत नहीं, ना एक हज़ार का भाग करना ना गुणा करना, क्योंकि ऑप्शन नहीं चाहता। ऑप्शन अगर सही से लिखता तो सब कुछ करना पड़ता, लेकिन यहाँ पर ज़रूरत नहीं पड़ी, ठीक है। चलो फिर ये थे टोटल हमारे पच्चीस सवाल Shift-3 के थे चार जुलाई के। आशा करता हूँ कि काफ़ी अच्छे लगे होंगे, और कोई सजेशन हो कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।